Welcome to educational platform of EINCIS ACADEMY. I hope आप सभी छात्र अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम मेंस आंसर राइटिंग से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करेंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, आपके आंसर राइटिंग में वैल्यू एडिशन का कार्य करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो अगर अपलोड हो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो। कई छात्रों के कमेंट्स आ रहे थे क्योंकि मैंने इसका पहला पार्ट जो है आप लोगों को दिया था, तो कई लोगों ने इसको अप्रिशिएट किया, लगभग 600 लोगों ने उस वीडियो को देखा और कमेंट भी आए कि प्लीज़ सर इस जो है सीरीज़ को कंटिन्यू करें। मैंने कहा था कि इसमें टोटल जो है 7 से 8 वीडियो बनेंगे, बट मैं अब कहूँगा कि 2-3 वीडियो और लेकर 10 वीडियो बन जाएंगे, क्योंकि because I am thinking about second A R C report and India at the rate 75 magazine. ठीक है, तो मैं उसके बारे में भी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे, जनरली उसको काफ़ी मोटी मैगजीन है, ठीक है, अगर पूरी उसकी बुकलेट देखेंगे आप India at the rate 75 की और चाहे सेकंड ए आर सी रिपोर्ट की, तो काफ़ी मोटी बुकलेट है। इवन जो समरी भी जो आ रही है मार्केट के अंदर वो भी काफ़ी मोटी है। तो उसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कौन से सेक्शन कैसे संबंधित है, ठीक है, ताकि आप कैसे एग्जाम के अंदर आंसर राइटिंग में कोट कर सकें, मैं उस पर भी काम कर रहा हूँ। तो मैं सेकंड ए आर सी और India at the rate 75 दोनों की जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है आपको प्रोवाइड कराऊंगा। टोटल आपके 10 वीडियोज आएंगे इस सीरीज में, ठीक है। ये आपका जो है दूसरा वीडियो है जिसमें हम इंटरनेशनल फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। हाँ, कई छात्रों के मुझे कमेंट्स आ रहे हैं सी फैट को लेकर। जल्दी मैंने बताया था कि जी एस पेपर 1 में लगभग कितने क्वेश्चन जो है आपके गलत हो सकते हैं, 100% डिलीट हो सकते हैं, ठीक है। काफ़ी अच्छा आपका रिस्पॉन्स रहा उस चीज़ पर, ठीक है। बाकी सी फैट के कई सारे छात्र मुझसे पूछ रहे हैं, तो I am sorry for that. मैं जनरली आपका 2 दिन के अंदर जो है डेफिनेटली मैं सी फैट पे आपको अपडेट दूंगा कि कितने क्वेश्चन जनरली आपके जा रहे हैं। अभी तो जो मेरे संज्ञान में 6 से 8 प्रश्न हैं जो डेफिनेटली डाउट की कैटेगरी में आपके आ रहे हैं, ठीक है। उसमें से एटलीस्ट 2 क्वेश्चन तो 100% कन्फर्म हो चुके हैं जो डिलीट होंगे, ठीक है। एक कोई मैथ क्वेश्चन था, एक मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा अभी, मैं उस पर बात करूँगा, ठीक है। कई छात्रों के कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी आए, ठीक है, मैं उनको भी अप्रिशिएट करता हूँ, उनकी भी थॉट को भी अप्रिशिएट करता हूँ। बट पॉइंट यही है कि मैं उनके लिए बस एक ही बात कहना चाहूँगा कि अगर आम का पेड़ है, अगर आप उसको बेर का पेड़ मान लेंगे तो आम का पेड़ जो है वो बेर का पेड़ नहीं हो जाएगा। सच्चाई आपके सामने है, सीधी सी बात है। क्वेश्चन जो है आपके गलत दिए गए हैं आयोग द्वारा। आप दिल पे हाथ रख के बताइए, क्या 20 क्वेश्चन ऐसे नहीं हैं जिसको आयोग ने जो है गलत तरीके से प्रेजेंट किया है? दिल पे हाथ रख के आप बताइएगा, जितने भी छात्र हैं, जितने भी सुनने वाले हैं, ठीक है, जो मुझे सुनते हैं, मैं सबसे कहना चाहूँगा कि दिल पे हाथ रख के आप एक बार सोच लीजिए, क्या 20 सवाल ऐसे नहीं हैं जिस, जिसके अंदर जो है आयोग ने गलती की है? ऐसा कोई भी छात्र नहीं होगा, सिंगल छात्र नहीं होगा, सिंगल स्टूडेंट नहीं होगा जो ये बात को नहीं मानेगा कि हाँ सर आप बिल्कुल सही बोल रहे हो, 20 सवाल ऐसे हैं जो आयोग ने गलत बनाए, ठीक है। अब इसमें आपको समझना पड़ेगा, ये आयोग की पॉलिसी है जानबूझकर क्वेश्चन गलत बनाना। आयोग के पास क्षमता है, रिसोर्स है, डेफिनेटली जो है वो क्वेश्चन सही बना सकता है, बट हर बार का उसका यही रोना है, ठीक है। ये पिछले एक साल से नहीं चल रहा, ये पिछले 4 सालों से चल रहा है। बल्कि इससे पहले जो अध्यक्ष थे उनका टेन्योर काफ़ी अच्छा रहा कि उन्होंने एटलीस्ट क्वेश्चन जो गलत होते थे उस पर काफ़ी ज़्यादा गलतियाँ जो है एकदम कंट्रोल हो गई थी, बहुत कम गलतियाँ होती थी। बट पिछले तीन सालों से अगर आप देखोगे उन्नीस, बीस, इक्कीस और ये आपका बाईस, चार साल आपका होने जा रहा है। चार सालों में आप देखोगे क्वेश्चन गलत बनाने की संख्या बढ़ती जा रही है। अब क्या होगा, कुछ छात्र इसके सपोर्ट में आएंगे कि हाँ ये गलत हो रहा है, लेकिन जब तक सारे लोग, यही यही हाल स्किलिंग के अंदर भी है, आप लोग कुछ लोग सपोर्ट करते हैं और कुछ लोग कहते हैं नहीं नहीं मैथ्स वाले क्या हैं आज ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं, इंग्लिश वाले क्या है मतलब इंग्लिश मीडियम में ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं। अरे भाई हिंदी मीडियम का छात्र भी अट्ठारह घंटे हार्डवर्क कर रहा है, ठीक है, वो भी ऑप्शनल को टाइम दे रहा है, बट उसके नंबर कितने आ रहे हैं दो सौ बीस। लेकिन यही आप में से कुछ छात्र क्या कहेंगे कि नहीं वो लोग ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं इसलिए उनको नंबर मिलना चाहिए। वही हाल यहाँ पे भी है। अगर जनरली देखा जाए तो कहीं न कहीं ये मुद्दा जो है आपका गवर्नमेंट तक पहुँचना चाहिए एटलीस्ट कि आयोग जो है बीस क्वेश्चन गलत बना रहा है। बीस क्वेश्चन गलत मतलब है टोटली इम्पैक्ट डाल देना। पच्चीस से तीस हज़ार बच्चों के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ता है जो सीरियस तैयारी करते हैं। अगर मैं बात करूँ पीसीएस के अंदर, पीसीएस के अंदर भले जो है छः लाख सात लाख लोग फॉर्म भर रहे हों, ठीक है, एग्जाम दे रहे हों चार लाख लोग, लेकिन इंपॉर्टेंट है वो पचास हज़ार बच्चे जो टोटली सीरियस हैं इसके अंदर, ठीक है। और जनरली आप जानेंगे ही कि जनरली कौन एग्जाम निकाल रहा है, ठीक है, जिसका आप सुनते होंगे जिसका एक बार निकला उसका लगातार निकल रहा है। क्यों? क्योंकि वो आयोग की प्रवृत्ति को जान रहा है, उसे पता है कि आयोग क्या करने वाला है, तो उसी हिसाब से वो तैयारी करता है। भाई इतने क्वेश्चन तो गलत करेगा ही करेगा बीस क्वेश्चन। और बाकी जो नए छात्र हैं जो एक दो तीन साल से तैयारी कर रहे हैं उनका अभी नहीं निकला है, तो डेफिनेटली वो इस चीज़ में फंस जाते हैं। पर कहीं न कहीं ये अन्याय है, इस मुद्दे को कहीं न कहीं उठाना चाहिए और जो है गवर्नमेंट तक पहुंचाना चाहिए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट बातें थी जनरली मैं कहना चाहूँगा। तो यही चीज़ है कि अगर प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती, क्वेश्चन आपको भी दिख रहा है, आप कहीं न कहीं हो सकता है कई छात्र हों जो मुझसे ज़्यादा जानते हों, उनकी ज़्यादा नॉलेज हो, ठीक है, उनकी रिसर्च ज़्यादा अच्छी हो, पर डेफिनेटली आप अगर देखेंगे तो चीज़ें चीज़ें बिल्कुल जो है वो साफ हैं। क्वेश्चन गलत हैं, क्वेश्चन डिलीट होंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है, आयोग की मनमानी नहीं चलेगी। और इस, इस मुद्दे को कहीं न कहीं हमें उठाना चाहिए कि क्वेश्चन गलत ना बनाए जाएँ। अगर इसको आप सब लोग छात्र एकजुट होकर इस मुद्दे को उठाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोगों तक बात पहुंचेगी, तो डेफिनेटली इस चीज़ को भी संज्ञान में लिया जाएगा। जो है इलाहाबाद स्टूडेंट जो कमेटी है वहाँ के जो हेड हैं पांडे जी, डेफिनेटली उन्होंने जो है इस बार मुद्दा भी उठाया और न्यूज़पेपर में भी आया है कि उन्नीस बीस में अड़तीस सवाल गलत थे, ठीक है। ये न्यूज़पेपर में भी आया है कि अड़तीस सवाल जो है दो हज़ार उन्नीस बीस में गलत थे। इतने क्वेश्चन आयोग गलत क्यों बनाता है, ये मुद्दा कहीं उठाया गया है, मुख्यमंत्री तक भी ये बात पहुंचाई जा रही है, ठीक है। तो अगर छात्र इस पर जो है कहीं कहीं अपना एक रुख रखेंगे, एक सहमत रखेंगे। अब कोई छात्र कमेंट करके आ, कमेंट कर रहे हैं वीडियो के अंदर कि दो क्वेश्चन गलत होगा, दो क्वेश्चन तो अंधा व्यक्ति भी दे, देख के बता देगा कि छः क्वेश्चन तो सीधे सीधे क्या महा गलत है, वो तो चार क्वेश्चन तो जो है क्वेश्चन ही गलत है, ऑप्शन की बात ही छोड़ दो आप।
तो ये तो हाल है आपका, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, काफ़ी ज़्यादा बातें इसके अंदर होगी। जनरली मैं ये आपका एक मेन कंटेंट, अ, जो है संबंधित वीडियो था, पर इसमें मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही बातें कर दी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, मेन इसकी बात कर लेते हैं फैक्ट की, जो चीज़ें इसके अंदर हैं तो जो आपके एग्जाम के लिए काम आएंगी, ठीक है। मेन आंसर, आंसर राइटिंग को आप जारी रखिए, ठीक है, उसमें कमी ना आने दें। जो जो टॉपिक सेलेक्टेड टॉपिक है, जो मैंने स्ट्रेटजी आपकी वीडियो बनाई, उसको अच्छे से देखकर उन उन पॉइंट्स पे काम करें। G, G F one, G F two, G F three, G F four की भी स्ट्रेटजी आपकी आने वाली है, ठीक है। तो उस पर जल्द ही आपको वीडियो मिल जाएगा। तो इंपॉर्टेंट डाटा फैक्ट्स क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। पहला आपका है Shanghai cooperation organisation S C O, ठीक है। अगर इसकी मेंबर्स की बात करूँ तो इसमें चाइना है, इंडिया है, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, रसिया है, पाकिस्तान है, तजाकिस्तान है और उज्बेकिस्तान है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ पॉपुलेशन की तो नियरली जो है आपकी 1.5 बिलियन के आसपास की पॉपुलेशन है। जीडीपी की बात की जाए तो 20% ऑफ द ग्लोबल जीडीपी, यानी विश्व की जो जीडीपी है उसका 20% जो पार्ट है वो कहीं ना कहीं एस सी ओ से आपका जो है रिलेट करता है। अगर मैं जी ट्वेंटी की बात करूँ तो जीडीपी की बात की जाए तो वर्ल्ड की जीडीपी का 80% जीडीपी जो है एक्वायर करता है आपका जी ट्वेंटी, ठीक है। और 75% ऑफ द वर्ल्ड जो है ट्रेड को भी ये जो है कहीं कहीं ना कहीं इसके हाथ में, यानी इसको कैप्चर करके रखा हुआ है। और 50% of the population of the planet को बिलोंग करता है, मतलब 60% पॉपुलेशन इन्हीं, इन्हीं जी ट्वेंटी मेंबर्स देशों की है, ठीक है, वर्ल्ड की। बात करते हैं सार्क की। सार्क के अगर मेंबर्स की बात की जाए तो उसमें अफगानिस्तान आते हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, ठीक है, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। अगर इसकी पॉपुलेशन की बात की जाए तो 21% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन इससे बिलोंग करती है। इकोनॉमी की बात की जाए तो 4.21% ऑफ द ग्लोबल इकोनॉमी, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें बिम्स्टेक की, तो बिम्स्टेक के अंदर मेंबर आ जाएंगे आपके बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड। पॉपुलेशन की बात करूं तो 22% ऑफ द ग्लोबल पॉपुलेशन है, ठीक है। जीडीपी की बात की जाए तो 2.7 ट्रिलियन डॉलर। नेक्स्ट आपका ब्रिक्स है, तो ब्रिक्स के अंदर आपका आ जाएगा Brazil, Russia, India, China, South Africa, ठीक है। इसमें आपका जो है 40% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है इसके अंदर आती है और 30% ऑफ द वर्ल्ड जीडीपी इसमें बिलोंग करती है, ठीक है। और इंडियन डायस्पोरा की अगर बात की जाए तो 18 million people from the country living outside, ठीक है। 2020 का डाटा है इंटरनेशनल माइग्रेशन रिपोर्ट की, ठीक है। इसको आप कोट कर सकते हैं आईएमआर रिपोर्ट को, ठीक है, कि इतने जो है मिलियन पीपल जो है कंट्री के हैं जो आउटसाइड लिव करते हैं। 18.7 million person of Indian origin है जिसमें से, और 13.5 मिलियन जो है आपके नॉन रेजिडेंट इंडियंस हैं, यानी एन आर आईज हैं। अगर रिमिटेंस की बात की जाए तो एन आर आई जो बाहर से कहीं ना कहीं माध्यम से या इंडियन ओरिजिन के माध्यम से जो पैसा हमारे अंदर आ रहा है, हमारे देश के अंदर आ रहा है, वो लगभग आपका 89 बिलियन डॉलर है। ये 2021 का डाटा है वर्ल्ड बैंक का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली आप इनको इंट्रो के अंदर कोड कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी आईआर का क्वेश्चन आएगा वहाँ पे आप इजीली इनको कोड कर सकते हैं। मेनली शुरुआत ही ऐसी की की जाती है इंपॉर्टेंस दिखाते हुए कि भाई ये इंटरनेशनल आपका ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी इतनी पॉपुलेशन बिलोंग करती है, जीडीपी इतना है, इनका ट्रेड इतना है, यही सारी चीज़ें एग्जाम के अंदर कोड करती हैं जो आपको कहीं ना कहीं एग्जामिनर के जो है माइंड पे जो है चीज़ें एक अच्छा इम्पैक्ट डालती हैं। तो आप जो है अपनी आंसर राइटिंग और बाकी चीज़ों को अच्छे से करते रहिए और रिजल्ट जो है डेफिनेटली आपका जो है डिले होगा, ठीक है। तो रिजल्ट जो है अभी तक ये 2021 मेंस का रिजल्ट देने वाले थे, ठीक है। एक हफ्ता ऐसे ही बीत गया, बातों में चर्चा हो रही थी कि एक हफ्ते पहले ही आने की, एक हफ्ता निकल गया, अभी तक इनका रिजल्ट नहीं आ पाया। तो डेफिनेटली ये कहीं न कहीं ये जुलाई जो है बिता देंगे, ठीक है, रिजल्ट आता थी। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, तैयारी में लगे रहिए एकदम बिल्कुल जोश के साथ, ठीक है, और नोट्स बनाते रहिए। अपना हथियार जितना मजबूत होगा लड़ाई उतनी अच्छी होगी। और छात्रों का हथियार है आपका, वो है आपकी कलम और आपके नोट्स और आपके मॉडल एम फोर, जिसको आप जो है कहीं ना कहीं डिलीवर करेंगे एग्जाम के अंदर। तो उसको तैयार करिए एकदम बिल्कुल, ठीक है, उसके अंदर धार दे दे के रखिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।